तो अब हम देखते हैं next concentration terms अभी तक क्या हमने देखा percentage, ppm, molarity, normality, formality अब हम देखेंगे molality यह बहुत important concentration terms है जो कि इस पर different variety के question possible है again और यह एक ऐसा concentration terms है जो solvent के base पर defined होता है अभी तक जितना भी हमने देखा सब solution के base पर defined था यह एक मात्र ऐसा terms है जो solvent के base पर defined होगा तो चलिए समझते हैं इसको six number का terms है molality जिसे हम small m से represent करेंगे so molality is defined as the number of moles of solute present in per kg mass of solvent चीक है किस में रहेगा kg में किसी भी solvent के पर kg में किसी भी solvent के पर kg में solute का कितना number of moles present है यह represent करता है molality को so molality is defined as the number of moles of solute present in mass of solvent per kg mass of solvent चीक है अगर हम symbol के form में represent करना चाहें तो number of moles को represent कर लेंगे ns से और mass of solvent mass मतलब है आप इसको w से represent करेंगे तो w और यह हो जाएगा kg चीक है है यह हमने डिप्रेजेंट कर लिए सिंपल के form में अच्छा एक और खास चीज़ यूनिट भी हम यहां से देख सकते हैं तो कर यूनिट की बात करें तो number of moles का unit क्या होगा moles ठीक है और weight of solvent in kg मतलब kg होगा इसका unit और mole पर kg को हम क्या बोलते हैं मोलल कह देते हैं तो morality का जो unit है यह क्या मिल गया हमको या तो आप मोल पर kg बोल सकते हैं या फिर मोलल कह सकते हैं यह है यूनिट ठीक अब हम नुमेरिकल पॉइंट अफिस से इस फॉर्मूले को number of moles of solute present in per kg mass of solvent extend करते हैं चलिए अब देखो हमको क्या पता है हमको पता है number of moles of solute को हम लिख सकते हैं weight upon molar mass तो weight of solute upon molar mass of solute और इसको मैं put कर देता हूं कहां morality में तो m equal to हो जाएगा w upon mt into w kg ठीक तो यह हमको मिलगा formula कभी-कभी यह kg में ना होगा ग्राम में होगा तो आप इसको convert कर सकते हो w into thousand one case equal to thousand gram तो यह हो जाएगा thousand क multiply कर दिया हमने उपर और यह बन जाएगा mt into w gram ठीक तो यह हमको मिलगा morality का formula अब इस formula में आपको बड़े ध्यान से care करना है सब क्या क्या चीज़े हैं अगर हम बात करें तो w किसका है w है solute का mass ठीक यह empty क्या है यह भी है solute का molar mass और यह किसका है यह solvent का है तो अगर आपको morality calculate करनी है तो आपको solute का mass और molar mass से यह रहेगा और solvent का mass से यह रहेगा ठीक है आप kg में मैं prefer करूंगा इस formula का याद रख लो weight of solute upon molar mass और weight of solvent in kg में ठीक है अब देखो यहां पर solution को हमको कोई requirement नहीं है हमको requirement कि इसका solvent का तो ध्यान रखिएगा ठीक है चलो अब हम इस पर numerical solve करते हैं सारी चीज़े हमने देख ली हमको formula definition भी समाज आ गया हमको unit भी समाज आ गया mole per kg यह इसको मकलते हैं molar और यहां समने इसका formula भी देख लिया अब इस पर कुछ अच्छ अच्छ करते हैं नोट कर लिए इसको तो चलिए हम देखते हैं फॉस्ट क्वेश्चन क्वेश्चन करता हूं मैं calculate the morality of 2.5 gram of ethnoic acid in 75 gram of benzene question बोल रहा है कि 2.5 gram of ethnoic acid को 75 gram benzene में dissolve किया गया है तो बतागे इसकी morality क्या होगी हमको पता है कि फर्मूला क्या होता है फर्मूला होता है morality equal to weight या फिर mass of solute molar mass of solute and mass of solvent in kg तो हमको क्या के requirement है हमको solute का mass और molar mass और solvent का mass ठीक है तो पहले तो और इंटिफाइ कर लेते हैं कि solute क्या solvent क्या है solvent solute क्या है ethnoic acid क्योंकि वो benzene में dissolve हो रहा है तो ethnoic acid के सब्सक्राइम बात करें तो ethnoic acid इस ethnoic acid का फर्मूला क्या होता है CH3 CWH ठीक है यह किसमें dissolve हो है यह dissolve है benzene में यह देख लिए बेंजीन बेंजीन का फर्मूरम को पता होता है C6 H6 और दोनों mix होकर कि क्या form कर रहे है एक solution form कर रहे है ठीक है तो आपको क्या चाहिए आपको चाहिए इस solute का मास और जो कि given है इसका मास कितना है w equal to mass हमारे पास given है 2.5 ग्राम तो यह 2.5 ग्राम ठीक डबलू मिल सब्सक्राइब कर लिए और हमको चाहिए मोलर मास सही है तो मोलर मास empty आप इस फॉर्मूले से कल्कूलेट कर लिजिए इसकी वेल्यों में लिए कि हमको 60 ग्राम पर मुझे पता है मैं आपको confusion है तो आप calculate कर लिजिए ठीक है देखो डबलू मिल गया empty मिल गया और क्या गीवन है और हमको बेंजीन का मास भी गीवन है तो डबलू केजी कल्कूलेट कर लिजिए डबलू केजी हमको कितना गीवन है डबलू केजी गवन है 75 ग्राम तो यह हमारे पास 75 ग्राम ब कर देते हैं क्योंकि जो जम कुछ यह सब मिल चुका है तो मौलेटी क्या हो जागा देखो एम इक्वाइटो डबलू अपन एंटी इंटो डबलू केजी डबलू केजी कितनी है 2.5 एंटी कितना है 60 और डबलू केजी है 75 इंटो थाउसेंड ठीक है चलो सॉल करें देखो सॉल करने के लिए मैं प्रिफर करता हूँ कि इसको एक बार हम क्या कर लें डेसिमल को हटा लेते हैं तो यह हो जागा 25 और यह हो जागा 1000 डेसिमल आटा डिनामेटर में कहाँ जागा 10 यह दिखे 60 और यह 75 जो कैंसल होता है कैंसल करना सुरू करता है एक जिरो कैंसल दो जिरो कैंसल यह दो जिरो कैंसल हो गया ठीक है अब देखो 25 वोन जा 25 25 थीजा 75 ठीक है क्या बचा numerator में बचा 10 और denominator में क्या बचा 6 into 3 that is 18 आप इसको solve कर लिजे इसको और simplify कर सकते हैं क्या 2 से और cancel हो जाए गई तो 2 से और cancel हो जाए गई 2 5 जा 10 और 2 9 जा 18 मतलब finally क्या हो गया finally मरबस m equal to आ गया है 5 upon 9 आप इसको solve कीजिए तो क्या आजाएगा point में इसके value मिल जाएगी 0.556 और unit क्या होगा mole per kg या फिर आप molar कह सकते हैं तो यह आपका answer है ठीक चले note कर लिजिए हमने क्या किया simply हमने formula देखा formula में क्या requirement है solute का mass और molar mass तो हमने calculate कर लिए हाँ से देखो mass तो given है molar mass हमने calculate कर लिए फिर हमको solvent का mass है kg में gram में given है kg में convert कर लिए सारी value put कर लिए put करने पर इसको calculation कर लिए ठीक है क्या बोले हमको morality calculate करनी है morality का formula again मैं यहाँ पर लिए देता हूँ multiple to weight of solute या फिर mass of solute molar mass of solute और weight of solvent in kg तो हमको solute पहले identify करना है और solvent identify करना है solute कहा हमको क्या चाहिए mass और molar mass solvent क्या चाहिए mass तो solute क्या है solute है यहाँ पर sodium hydroxide क्योंकि sodium hydroxide ही solvent में dissolve हो रहा है solvent क्या है equus solution बन रहा है मतब solvent हो यहाँ पर water और दोनों mix होके क्या बनाएंगे solution form करेंगे ठीक है अब देखो आपको solute के बारे में क्या के information given है solute के बारे में आपको इसका mass given है mass कितना है इसका W equal to 40 gram ठीक तो इसका molar mass कितना हो जाएगा इसका molar mass आपको पता है MT equal to कितना हो जाएगा 40 gram per mole ठीक formula से calculate कर लीजिए sodium का 23 23 हो गया oxygen का 16 हो गया 39 हो गया दोनों को इड़ करने के पाद और hydrogen का 1 40 आ ठीक अच्छा और क्या चाहिए आपको आपको मिल गया molalytical blood करने के लिए weight मिल गया और molar mass मिल गया अब आपको solvent का mass चाहिए मतलब आपको चाहिए WKG ठीक तो WKG given है का है आपे नहीं given है बट यहाँ पर हमको solution का mass given है solution का mass कितना given है यह आपको given है 140 gram अब बताइए solution किससे मिल के बनता है solute और solvent से तो अगर हमारा solute 40 gram है तो बाकि जो बज गया solution हो क्या होगा solvent तो 40 plus 100 sorry 40 plus 100 कितना हो जाएगा 140 तो यहाँ पर इसका कितना हो जाएगा value solvent का mass हो जाएगा 140 minus 40 that is 100 gram तो solvent कितना मिल गया हमको solvent मिल गया 100 gram 100 plus 40 कितना हो जाएगा 140 simple जी बात है बट हमको इसको kg में convert करना है तो kg में convert कैसे करेंगे 100 upon यह हो जाएगा 1000 और किसमें हो जाएगा यह kg में ठीक है तो देखो हमने क्या के calculate कर लिया हमको यहाँ mass of solute पता था molar mass of solute calculate कर लिया और यहाँ पर weight of solvent या mass of solvent यह भी calculate कर लिया किसमें kg में सारी चीज़ें मिल चुकी है बस formula में put करने की देरी है तो क्या हो जाएगा देखो है आपर molality m equal to weight upon weight of solute upon molar mass of solute into weight और यह गया से mass of solvent in kg सारी value put कर लेते हैं weight कितना है यह 40 gram molar mass कितना है यह भी है 40 और solute का mass कितना है solute का mass हमको मिला है अभी देखो kg में है तो यह 100 और यह 1000 कहाँ चला जाएगा उपर चला जाएगा ठेक सबको देखो solve कर ले solve करने के बाद जो आएगा वही हमारा answer होगा यह आज देखो यह 40 और यह 40 cancel एक 0 cancel एक 0 cancel एक 0 cancel बचा क्या बचा सिर्फ 10 ठेक तो हमारे पास molarity कितना मिल गया 10 mol पर kg यह हमारा answer आगे ठेक कुछ आउठ है नोट कर लीजिए तो चलिए अब हम देते question number third if 17 gram ammonia is dissolved in 100 ml of solution find molality if density of solution is 1.2 gram per milliliter देखो इस question में क्या बोला है ammonia किसी solvent में dissolve हो रहा है और एक solution फर्म कर रहा है तो बताइए उसकी molality क्या होगी अब देखो molality जैसे बोला तुरंत आप एक बार फर्मलिक लेखीजिएगा molality क्या होगा weight upon molar mass weight of solute upon molar mass of solute और यह हो जाएगा weight of solvent in kg जो जो requirement है वो हम calculate कर लेते हैं देखो हमारे पास solute क्या है solute है ammonia NH3 यह किसमें dissolve है ammonia dissolve है किसे solvent में solvent specify नहीं है तो हमने सिर्फ solvent लिख दिया और यह क्या form करेगा यह form करेगा एक solution ठीक और इसमें given क्या क्या है इसमें given है कि जो ammonia है इसका weight given है या mass given है 17 gram ठीक मतलब हम कुछ W मिल गया और क्या चाहिए empty molar mass तो molar mass calculate के लिजे nitrogen का 14 और 3 hydrogen 17 हो गया तो इसका molar mass कितना हो जागा molar mass 17 gram पर mole चलो molar mass मिल गया अब हमको solvent का mass है ये kg में तो solvent का mass given है क्या नहीं given है इसके बदले क्या given है हमको solution करना volume given है कितना given इसका volume इसका volume given है 100 ml और इसका density भी given है तो density given है density equal to 1.2 gram per ml तो आप यहाँ से mass calculate कर सकते हैं अगर आपको solution का mass मिल गया तो solution के mass से solute के mass को हम minus कर देंगे क्या मिल जागा solvent का mass मिल जागा तो चलिए इसको हम calculate कर लेते हैं तो density से अगर हम mass calculate करना चाहते है तो density क्या होते है density equal to mass upon volume तो यहाँ से mass क्या हो जाएगा mass equal to density into volume यह formula apply कर लेते हैं तो यहाँ देखो mass क्या हो जाएगा mass equal to volume into density तो volume कितना है 100 density कितना है 1.2 और unit क्या होगा देखो इसका unit है ml इसका unit क्या है gram पर ml ml-ml cancel हो गया gram में आ जाएगा तो यह हो जाएगा 1.2 into 100 यह हो जाएगा 120 gram तो हमको mass मिल गया solution का 120 gram solute का mass कितना है solute का mass है 17 gram तो बताएगे solvent का mass क्या होगा solvent का mass क्या हो जाएगा यहाँ समें WKG अगर calculate करना चाहूं तो यह mass मिल जाएगा solution का mass जो भी है उसमें solute को हम minus कर देंगे तो क्या मिल जाएगा हमको solvent का mass मिल जाएगा तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा minus कर दीजिए minus करने से 103 gram बत हमको यह किसमें चाहिए kg में चाहिए तो मैं kg में convert करता हूँ इसको तो यह हो जाएगा 103 upon 1000 और यह हो गया kg में ठीक इसको मैं अलग से line separate कर दिया ठीक तो हमको देखो सारी चीजे मिल गई है अब क्या कर देते हैं formdome में put कर देते हैं तो m equal to क्या हो जाएगा w upon empty into w kg w की value कितनी है 17 empty कितना है 17 और w kg कितना है 103 इधर क्या हो जाएगा 1000 ठीक देखो यह 17 17 तो cancel हो गया यहीं से दीक रहा है दीक रहा है ना तो बच क्या आगया 1000 upon 103 इसको आप divide कर लीजीगा आप divide करेंगे तो आपको इसकी value मिल जाएगी molarity m equal to 9.708 ठीक मैंने calculate कर लिया है इसलिए मेरे को पता है तो आप भी calculate कर लीजीए इसको divide कर लीजीए कि simply आपको मिल जाएगा molality equal to 9.708 और इसके unit क्या होगा unit होगा mol per kg या फिर इसको क्या कह देते हैं molal कह देते हैं तो यह हमको इस रस्मिल की molality तो अगर आपको directly solvent का mass पता नहीं है और उसके बदलेगर solution का volume पता है और density पता है तो पहले आप solution का mass calculate कर लीजीए फिर जो भी solute का mass है उसमें minus करके हम solvent का mass calculate कर सकते हैं फिर हमारे formula की सारी requirement fulfill हो गई और इस तरह से हम क्या कर लेंगे molality calculate कर लेंगे ठीक है तो इस तरह समने आसानी इस question को solve कर लिया एक question आप देखते हैं काफी अच्छा question है हो तो चले note कर लीज़ इसको चले question read कर रहो हूं मै calculate the mass of urea required in making 2.5 kg of 0.25 molar aqua solution बहुत ही अच्छा question है ये थोड़ा focus का requirement है इस पे देखो question बोल रहा है कि हम urea को water में dissolve कर रहे हैं और जो solution बनेगा उसकी molality कितनी होगी 0.25 molar मतलब molality given है 0.25 molarity वाला solution बनेगा तो बताइए जब solution 2.5 kg बन जाएगा तब वहाँ पे urea मतलब solute का requirement कितना होगा ठीक है चलिए solve करते हैं इसको question recording urea जिसका formula होता है NH2 CO NH2 यह किसमें dissolve है यह dissolve है water में और mix होके क्या बना रहे है solution बना रहे है इस solution की molality कितनी है इसकी molality given है M equal to 0.25 molar molar का बहुत simple सा मतलब होता है 0.25 molar मतलब इसको में लिख सकते है mol per kg तो यहां से हमको एक बात और समा जा रही है morality का मतलब होता है mol per kg मतलब 1 kg solvent में कितना number of mol present है 0.25 ठीक अब देखो question आपको पूछ रहा है कि जब आप solution को 2.5 kg बना लेंगे 2.5 kg solution बनाएंगे तो उस solution में यूडिया की requirement कितनी होगी तो हमको ना तो इसका कोई value given है ना तो इसका कोई value given है और पूछ रहा है कि 2.5 kg solution बनाने के लिए कितने यूडिया की requirement होगी तो पहले आप क्या कर लिजिए आप यहां से solvent के standard value assume कर लिए solvent कितना पर kg मतलब मैंने यहां से assume कर लिया जो हमारा solvent है वो कितना है 1 kg है ठीक समझे का क्या कर रहा हूँ मैं यह हमने solvent assume कर लिया 1 kg और हमको 1 kg के corresponding इसका weight calculate कर लेना है सबसे पहले ठीक है तो इसके लिए हमको molar mask के requirement पढ़ी की तो molar mask कितना होगा molar mask formula सब calculate कर लिजिएगा 60 gram पर mole यह भी हमको मिल गया अब आपको करना क्या है simply formula apply करना है और यह देखना है कि 1 kg solvent ले रहे है तो इतनी morality वाली solution मनाने के लिए कितने urea के requirement है ठीक है चलो देखो यहां पर क्या हो जागा morality का formula क्या होता है morality equal to w upon mt into w kg ठीक है अराम से देखते रही है बहुत ही मज़ा है question को solve करने के बाद आपको यहां पर देखो weight निकाल लीजिए तो क्या हो जागा w और सारे को यह ट्रांसपर कर दो m into mt into यह हो गया w kg ठीक मैंने सबका value put कर दिया देखो यहां पर morality है 0.25 यह molar mass कितना है 60 और weight हमने कितना के जुम कि है solvent का 1 kg तो यह हो जागा 1 kg जब आप इसको multiply कर दीजिएगा तो इसकी value मिल जाएगा आपको 15 g ग्राम इससे क्या समझाया इससे यह समझाया कि हम 0.25 molarity वाला solution बनाने के लिए अगर 1 kg weight लेते हैं तो उसमें 15 g ग्राम हमको क्या चाहिए 15 g को solute चाहिए मतलब यूरिया चाहिए ठीक है इससे अगर आप solution का amount calculate करना चाहो तो solution कितना हो जाएगा देखो mass of solution तो mass of solution कैसे calculate कर लेंगे आप solute का mass मतलब w plus w kg तो w कितना है अभी 15 g ग्राम और solvent का weight कितना है solvent का mass कितना है 1000 g इससे यह समझाया यहां से यहां से समझाया हमको 0.25 molative solution बराना है तो 15 g हमको क्या मिला है solute मिला है और solvent हमने कितना लिया था 1000 g यानि कि इसको अगर मैं kg में convert कर दूँद क्या हो जाएगा kg में convert करूँ कि यह हो जाएगा 1.000 से डिवाइड गर दो 1.015 kg ठीक अब देखो मैं जो स्टेटमेंट अब बोलूँगा यह बड़ा काम का चीज़ है कि इससे यह समझाया कि 1.015 kg कितना यूरिया कंटेन करता है 15 ग्राम ओफ यूरिया यह बात समझा इक नहीं जो 1.015 ग्राम ओफ सॉल्यूशन है इसमें कितना यूरिया मिक्स है 15 ग्राम तो आपको क्वेश्चन पूछा है कि जब आप 2.5 kg 2.5 kg आप सॉल्यूशन फॉर्म करेंगे तो उसमें कितना यूरिया होगा तो हमने पहले इसको क्यों के लिक्राट के समझाया ना क्योंकि हमको morality पता है इतनी ही morality वाली हमको क्या बना नहीं सॉल्यूशन तो जब हमने देखा कि 1 kg क्या बना 1.015 kg सॉल्यूशन मिला मतलब 1.015 kg जो सॉल्यूशन है कितने यूरिया को मिक्स करने जबना है 15 ग्राम यूरिया हो तो आपको क्या calculate करना है आपको calculate करना है जो सॉल्यूशन के 2.5 kg 2.5 kg सॉल्यूशन में कितना यूरिया होगा तो आप यहां से calculate कर लिजिए हम assume कर लेते हैं कि 1 kg अप सॉल्यूशन 1 kg अप सॉल्यूशन में कितना यूरिया होगा इसको transfer कर दिया मैं इधर तो देखो 15 upon 1.015 ग्राम ऑफ यूरिया होगा तो finally हमको चाहिए 2.5 kg सॉल्यूशन में कितना यूरिया प्रेजेंट होगा तो 2.5 का multiply कर दिये क्या हथा कि 2.5 into 15 upon 1.015 ग्राम ऑफ यूरिया ठीक आप इसको solve कर लिजिए solve करने को value मिल जाएगा तो यह जो value आएगा यह value होगा कितना यह value होगा 36.94 ग्राम ऑफ यूरिया समझाया मतलब अगर हमको क्या बनाना है अगर हमको 2.5 kg अब solution फॉर्म करना है जिसके morality क्या होनी चाहिए 0.25 मोलल होनी चाहिए तो उसमें यूरिया कितना प्रेजेंट होगा उसमें यूरिया प्रेजेंट होगा 36.94 ग्राम यूरिया कभी अप्रॉक्सिमेटल 37 भी ले लिए आता है तो वह कोई मैटर नहीं करता है इसको अब्रॉक्सिमेटल 37 में लिख सकते हैं क्लियर है समझा गया ना ठीक है चलो नोट कर जो इसको झाल झाल